हेलो एवरीवन, तो 21 अगस्त वाला जो पेपर है वो हम लोग सॉल्व कर रहे थे। पिछले वीडियो part 1 में हम लोग आधा सॉल्यूशन कर दिए थे, बाकी के जो क्वेश्चन है उसका सॉल्यूशन इस वीडियो में होगा, ठीक। और 21 अगस्त वाला ये पेपर है। और अगर आप लोग टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं JSSC CGL 2023 का, तो पेपर 3 का 10 प्रैक्टिस टेस्ट है हमारे ऐप में अवेलेबल है। अभी फिलहाल के लिए इसका प्राइस केवल वन फोर्टी नाइन रुपीज़ रखा गया है, ठीक है। लेकिन वन फोर्टी नाइन में लेने के लिए आपको कूपन कोड ऑफिसर का इस्तेमाल करना होगा। ये कूपन कोड वहाँ पे जाके लगाइएगा तो आपको केवल वन फोर्टी नाइन में मिल जाएगा, ठीक है। और टेस्ट सीरीज से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो eight nine eight seven nine two one one six one इस नंबर पे व्हाट्सएप पे आप लोग मैसेज कर दीजिएगा, ठीक। और एग्जाम डेट तो आगे बढ़ गया तो बहुत लोग यहाँ पे पढ़ाई लिखाई छोड़ दिए हैं, ऐसा भी नहीं कीजिएगा बाबू, ठीक है। थोड़ा सा रिलैक्सेशन करना है कर लीजिए, लेकिन अगर छोड़ दीजिएगा तो पीछे रह जाइएगा। देखिए यहाँ पे क्या है ना कि दो तरह का लोग होगा, ठीक है, ए और बी। ये ऐसा आदमी होगा जो छः महीना साल भर से पढ़ रहा होगा, लेकिन अभी रिलैक्स, इतना रिलैक्स कर जाएगा कि इसका सिलेक्शन ही नहीं हो पाएगा। और बी एक ऐसा लड़का होगा ना, एक ऐसा बच्चा बालिका होगा जो अभी प्रिपरेशन शुरू करेगा एकदम जीरो लेवल पे, लेकिन फिर भी ला-, जाके लास्ट में फाइनल सिलेक्शन लेके चला जाएगा क्योंकि कंसिस्टेंट रहेगा। तो थोड़ा-थोड़ा भी पढ़िए, लेकिन रोज पढ़िए, पढ़ाई आप लोग जारी रखिएगा, ठीक है। पढ़ाई पूरी तरह से मत छोड़ दीजिए। बाकी जो हमारा टेस्ट सीरीज है इसके बारे में और जानकारी आपको व्हाट्सएप पे मैसेज करके मिल जाएगी। इंग्लिश हिंदी दोनों में अवेलेबल है, ठीक है। इंग्लिश वालों को भी इसमें समस्या नहीं आएगी, सोल्यूशन वगैरह हर चीज़ इसमें इंक्लूडेड है, ठीक। चलिए पेपर का सोल्यूशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 से शुरू करते हैं, 36 तक पिछले बार हम लोग निपटा दिए थे। इसमें पूछ क्या रहा है ना कि पद्म भूषण जो अवार्ड है शैलेश कुमार बंदोपाध्याय को मिला था, जो कि कहाँ के रहने वाले, चक्रधरपुर के, ठीक। तो उनको किस साल में मिला था, तो 2010 में मिला था, ठीक। उसके साथ साथ इनके बारे में जान लीजिए कि इनका जो जन्म है वो 10 मार्च 1926 को हुआ था। सोशल एक्टिविस्ट रह चुके हैं और गांधीवादी रह चुके हैं, ठीक है। गांधीवादी व्यक्ति हैं ये, ठीक है। कल ही गांधी जयंती गुजरा, तो ये गांधीवादी रह चुके हैं, तो इ-, इसके ऊपर सवाल आने का चांस है। उसके साथ साथ में झारखंड में जो रिसेंट में जिन लोगों को भी पद्म भूषण, पद्म विभूषण ये सब मिला है, उसका लिस्ट आप अपने पास रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है अपकमिंग JSSC CGL के लिए, ठीक है। ये सारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन से आपको ट्रेंड पकड़ना है। और ये वाला जो हम पेपर देख रहे हैं ना, इस बार वाला पीजीटी का, ये 21 अगस्त वाला, इसमें थोड़ा सा ट्रेंड अच्छा लग रहा है, मतलब कि बैलेंस टाइप का पेपर बनाया गया है। ये ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन कहीं पे घुसाया गया है और बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक अच्छा लेवल मेंटेन किया गया है आयोग के द्वारा। चलिए क्वेश्चन नंबर 38 में आते हैं। गिरिडीह जो टाउन है वो किस जगह का, मतलब किसका हेडक्वार्टर है, तो गिरिडीह जो है वो गिरिडीह का ही हेडक्वार्टर है, ठीक। तो गिरिडीह का हेडक्वार्टर क्या है, गिरिडीह। गढ़वा का गढ़वा है, पलामू का क्या है, डाल्टनगंज हो जाएगा, ठीक है। और पूर्वी सिंहभूम का जमशेदपुर, ठीक।
चलिए अगले क्वेश्चन में आ जाते हैं। तमार रिवोल्ट जो है वो कब हुआ था, ठीक है। रिवोल्ट जो है फेवरेट टॉपिक है, फेवरेट टॉपिक है जेएसएससी का, और इससे अच्छा खासा क्वेश्चन मिल जाएगा। यहाँ पे भी दो क्वेश्चन बैक टू बैक जो है आपका रिबेलियन या रिवोल्ट के ऊपर है। तो तमार रिवोल्ट जो है वो कब हुआ था, तो इसका आंसर है सत्रह सौ पंचानवे में हुआ था, वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद बिरसा मुंडा द्वारा जो है कौन सा आंदोलन जो है, कौन सा रिबेलियन है उन्नीस उन्नीसवीं शताब्दी में ये करवाया गया था, तो ये जो है झारखंड का तो बच्चा बच्चा जानता है, उलगुलान होगा इसका आंसर। लेकिन अगर आप नहीं भी जानते थे तो इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। ये सब देखिए, ये जो है ना, ये थोड़ा सा इजी लेवल का सवाल हो जाता है, ठीक है। तो ये इजी लेवल देखिए, कोई भी जो आयोग होता है ना, सारा क्वेश्चन वह जो है वो हार्ड नहीं डाल देगा, ठीक है। <laughs> ऐसा कर देगा, अगर मान लीजिए एक एक क्वेश्चन हार्ड हार्ड वाला रह गया तो बच्चा जो है फिर डीमोरलाइज हो जाएगा। तो डीमोरलाइज भी नहीं किया जाता है, कुछ क्वेश्चन जो है आपका ईजी भी डाला जाएगा, कुछ थोड़ा मीडियम भी होगा और कुछ गिना चुना हार्ड भी रहेगा, डिपेंडिंग ऑन आपका तैयारी, ठीक है। अब कोई बच्चा पढ़ भी नहीं करेगा तो उसको तो सारा क्वेश्चन भी हार्ड लगेगा, ठीक है। जो नहीं पढ़ा होगा उसको तो ये भी लग रहा होगा कभी सुने नहीं बिरसा मुंडा कौन है, हालांकि ऐसा तो बोल दिए तो फिर क्या बोले यार, काहे हो झारखंड में। लेकिन चलिए अगला सवाल में आते हैं। साल ट्री की जो पूजा है वो कौन से त्योहार में की जाती है? तो साल क्या, साल सरहुल, सरहुल का सार, सार और साल जो है दोनों में भाषा का कनेक्शन है, तो ये जो है सरहुल में की जाती है साल ट्री की, साल जो है वृक्ष की पूजा की जाती है, ठीक है। ये कब होता है? चैत के महीने में, ठीक है। हिंदी टाइपिंग नहीं आता है हमको लैपटॉप से, इसलिए हम इंग्लिश में लिख दिए। चैत के महीने में होता है और स्प्रिंग सीजन में होता है, ठीक है। वसंत ऋतु में ये फेस्टिवल मनाया जाता है सरहुल का, ठीक। बयालीसवां नंबर सवाल है, जो जंगल है झारखंड में उनतीस परसेंट है किस चीज का, मतलब टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का, इंडस्ट्रियल एरिया का, ये बंजर क्षेत्र का या इरिगेटेड एरिया का, इसका उनतीस परसेंट जंगल जो है झारखंड में किसका पार्ट है? तो उनतीस परसेंट जो है वो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया का है, ठीक है। बाकी ऑप्शन को कैसे आप एलिमिनेट कर सकते थे? बैरन एरिया यानी बंजर क्षेत्र, बंजर क्षेत्र में जंगल कब से आने लगा जी? बंजर क्षेत्र और जंगल कोई कनेक्शन है? नहीं है। ऑप्शन वह क्या गया, कट गया। इंडस्ट्रियल एरिया, इंडस्ट्रियल एरिया में बाबू जंगल उगता है का? इंडस्ट्रियल एरिया में का हमारे यहाँ क्या उगता है हम लोग के यहाँ? तो इंडस्ट्रियल एरिया में हम लोग के यहाँ बहुत बड़ा बड़ा इंडस्ट्री लगता है, ठीक है। झारखंड आपको पता ही है कितना सारा इंडस्ट्री है, यहाँ से बहुत इंडस्ट्रियल स्टेट है, एकदम मैन्युफैक्चरिंग वगैरह पूरा रगड़ के होता है, बहुत सारा फैक्ट्री वगैरह है ना। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री नहीं है, जितना होना चाहिए पोटेंशियल से बहुत नीचे है। लेकिन चलिए कुछ कुछ जगह को छोड़ करके तो ये भी यहाँ से कट जाएगा। अब या तो इरिगेटेड एरिया यानी संचित क्षेत्र में आएगा, सिंचित सिंचाई वाले क्षेत्र में, या ज्योग्राफिकल एरिया में, तो इसमें बी ज़्यादा सुटेबल लग रहा है, तो बी को आप एलिमिनेट करके मतलब बी तक पहुंच सकते थे, ठीक है। बी को ही एलिमिनेट मत कर देना एग्जाम में बाबू। चलिए, अब बाबू बोलते हैं बहुत तो बुरा मान जाते हैं क्योंकि बहुत लोग सीनियर भी होंगे, सही बात है, लेकिन मुंह पे बैठा हो तो क्या करे, ठीक है। इसको बुरा मत समझिएगा, यहाँ तो बड़ा बड़ा जो है नेता वगैरह को या अफसर वगैरह को भी बाबू बोला जाता है, तो उस तरह से समझिएगा, हम आपका डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, हमको पता है बहुत लोग मेरे से बड़ा एज का भी होगा, तो उसमें बुरा नहीं मानिएगा, ठीक है। तैंतालीस नंबर में आते हैं, ठीक है। वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए थोड़ा जल्दी जल्दी भगा रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज क्वेश्चन नंबर पचहत्तर तक जाना है हम लोग को, बीच में मैथ वगैरह भी इस बार सोचे मैथ रीजनिंग भी सॉल्व करवाइए देते हैं। पिछले बार आप लोग बोल रहे थे कि नहीं मैथ रीजनिंग का भी सॉल्यूशन दीजिए, तो ठीक है दे दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
कौन सा जो अयस्क है उसके भंडार में झारखंड सेकंड नंबर पर आता है, ठीक है, कौन सा अयस्क है जिसके सेकंड पोजीशन पे आता है, याद रखिएगा, फर्स्ट नहीं। तो पेट्रोलियम जो है पूरा इंडिया में ही पेट्रोलियम का हालत खराब है, अब झारखंड में सब चीज मिलता है बाबू, लेकिन ई नहीं मिलता है, ठीक है। तो पेट्रोलियम में सेकंड कहाँ से हो जाएगा, इसको कर दीजिए आप कट्टम कुट्टू, ठीक है। अब बॉक्साइट यानी कि क्या हो गया, एल्युमिनियम वाला हो गया बॉक्साइट, और आयरन ओर यानी हेमाटाइट, तो आयरन ओर इसका सही जवाब हो जाएगा। ये बहुत ही ईजी सवाल था, ठीक है, टफ नहीं था, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। और पहला स्थान में किसमें आता है, तो हमारे प्यारा कोयला, ठीक है। धनबाद वाले लोग को तो पता ही होगा सुबह सुबह क्या होता है, बड़का बड़का पत्थर लेके निकल जाता है ना, तो ये जो है कोयला फर्स्ट पोजीशन पे आता है झारखंड, ठीक है, जिसी को मालगाड़ी में भर भर के कहाँ कहाँ ले जाता है। चलिए चवालीस नंबर पे आते हैं। 1946 में, डेट याद रखिएगा बाबू, ये डेट एक तो आपको एग्जाम में भी काम आएगा, दूसरा डेट से आप एक क्लू भी ले सकते हैं। जयपाल सिंह मुंडा को, जो कि हॉकी प्लेयर थे, ठीक है, ये सब यदि नहीं पता तो अपने कॉपी में लिख दीजिएगा, ठीक है। इसको आप जो है सो ऐसा मत लीजिएगा कि हाँ प्रवचन सुन रहे हैं, बाबा जी ज्ञान दे रहे हैं और हम सुन रहे हैं, सिर्फ सुनना नहीं, कॉपी में लिखना भी है। तो ये हॉकी प्लेयर थे जो झारखंड से, उसको किन कहाँ इलेक्ट किया गया था उनको, ठीक है, यानी डैश के लिए चुना गया था, किस चीज़ के लिए चुना गया था उनको। ऑप्शन जो जरा ध्यान से पढ़िएगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी भारतीय संविधान सभा, लोकसभा, राज्यसभा या विधानसभा। अब एक काम करिए, दिमाग में थोड़ा सा जोर डालिए, उस समय क्या हमारा संविधान बना था क्या? जब संविधान हमारा बना नहीं था तो लोकसभा होने का सवाल ही नहीं पैदा होता। लोकसभा कहाँ, जहाँ लोगों के प्रतिनिधि चुन के बैठते थे, उस समय चुन के कोई कैसे बैठेगा जब देश ही आजाद नहीं हुआ था, तो प्रतिनिधियों का सवाल क्या उठता है, तो लोकसभा कट जाएगा, राज्यसभा भी कट जाएगा। ये सब क्या है, संविधान बनने के बाद ये सब चीज का फॉर्मेशन हुआ ना, 1950 में जब सब चीज शुरू हो गया था तब ये सब आया, तो ये दोनों तो तुरंत आपका कट गया। लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा, ये भी कहाँ है, राज्यों में, जैसे झारखंड का लेजिस्लेटिव असेंबली होगा तो ये स्टेट्स में आता है, तो ये भी आपका कट जाएगा। सिंपल, अगर आपको नहीं भी आता था तो ऑप्शन ए तक आप इजीली पहुंच सकते थे। इसका आंसर ए हो जाएगा, इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली या भारतीय संविधान सभा, ठीक। देखो ये सब हम इसलिए बता देते हैं ना, ऐसे आप लोग बोलिएगा कि इतना इजी सवाल है, इसमें ये सब क्यों सिखा रहे हैं, क्योंकि देखिए ये इजी सवाल हो गया, लेकिन एग्जाम में बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन भी आएगा ना जिसका आंसर आपको जीरो नॉलेज होगा, कुछ नहीं पता होगा। तो यहाँ के जो भोले भाले एस्पिरेंट है वो क्या करेंगे ना कि वो ऑप्शन को छोड़ देंगे, उसको अटेम्प्ट ही नहीं करेंगे। लेकिन बाबू जो नेशनल लेवल का एग्जाम देता है ना, एसएससी रेलवे वाला जो लोग है ना, वो लोग बहुत मुश्किल से कोई क्वेश्चन छोड़ेगा, ठीक है, एकदम मतलब एकदम एक्सट्रीम लेवल पे आ गया कि अब कोई सवाल ही नहीं पैदा हो रहा है, कहीं कुछ एलिमिनेशन नहीं हो रहा है, कटकुट नहीं रहा है, तभी वो क्वेश्चन छोड़ता है। अदरवाइज इन लोग बहुत बड़का खूंखार तरह का प्राणी होता है, तो ये लोग नहीं छोड़ेगा आसानी से। तो इनसे आपको छीन के लाना है ना, किसी से भी पीछे तो रहना नहीं है। तो ये जो एलिमिनेशन वाला खेला है ये हम थोड़ा बहुत आपको सिखाते चलते हैं हर क्वेश्चन के साथ में, ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए कि हाँ क्वेश्चन जो है बहुत आसानी से छोड़ नहीं देना। अगर नहीं भी आता तो कुछ अलग इधर उधर से, क्योंकि आप पढ़े हैं, आप लोग बहुत चीज़ जानते हैं, तो उसको एलिमिनेट किया जा सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस जो है, Tata workers union high school, ठीक है, कदमा के किस शिक्षक को सितंबर 2022 में भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्रदान किया गया था? ये करंट अफेयर्स वाला सवाल हो गया, ठीक है। तो इसमें बहुत ज्यादा कोई स्कोप नहीं है एलिमिनेशन वगैरह का, इसमें यदि आपको आता है तो आता है, नहीं आता तो नहीं आता है। इसका आंसर जो है वो शिप्रा मिश्रा हो जाता है। तो करंट अफेयर्स में क्वेश्चन को अभी मत लिखिए क्योंकि करंट अफेयर्स तो हो जाएगा पुराना, लेकिन आप देखिए कि आप ट्रेंड को पकड़िए कि क्वेश्चन जो है किस तरह का आ रहा है, ठीक है। नाम के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आ रहा है, प्लेन क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन किस तरह का आ रहा है उसको भी ध्यान दीजिए। छियालीस से चलिए यहाँ से शुरू होता है मैथ्स। तो इस बार के पेपर में हम मैथ्स भी सॉल्व करके देते हैं। अगर आप लोगों को लगेगा कि हाँ बहुत लेंथी नहीं जा रहा है, इससे फायदा हो रहा है, तो आगे भी कंटिन्यू करेंगे। अदरवाइज कमेंट में बता दीजिएगा कि नहीं मैथ्स का सॉल्यूशन मत करिए, बस दिखा दीजिए, तो वो भी चलेगा, ठीक है। फिलहाल यहाँ पे सॉल्यूशन करते हैं। एक स्क्वायर प्लॉट है, सबसे पहले स्क्वायर प्लॉट बना लीजिए, जिसका कि कितना है, 400 स्क्वायर मीटर एरिया है, और उसके आसपास में क्या है, 2 मीटर चौड़ा मार्ग से घिरा हुआ है, यानी कि इसके आसपास में ऐसे करके एक ठो मार्ग है, ठीक है। और ये कितना चौड़ा है, तो ये 2 मीटर चौड़ा है, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक पार्क है, पार्क के आसपास में एक फुटपाथ टाइप का नहीं होता, तो 2 मीटर चौड़ा मान लीजिए एक फुटपाथ है जिसमें बच्चा उच्चा दौड़ता दौड़ता है, ठीक है। तो ये जो पाथ है ना, ये जो मार्ग है, इस मार्ग का एरिया क्या होगा, ये एरिया आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। सिंपल सा कॉमन सा सवाल है, ठीक है। बच्चा लोग को जो लोग ट्यूशन वगैरह पढ़ाता होगा उसको याद आ गया होगा कि इस तरह का सवाल हम लोग देखते हैं। तो 400 स्क्वायर मीटर अंदर वाला का एरिया दिया हुआ है, यानी कि इसका एक साइड कितना होगा, 20 हो जाएगा। अंडर रूट 400 करेंगे तो 20 इसका क्या हो जाएगा, ए वो साइड निकल गया, यहाँ से यहाँ तक 20 निकल गया, और यहाँ पर 2 है, ठीक है, और यहाँ पर भी 2 है, यानी अगर बाहर वाला जो स्क्वायर है, बाहर में भी क्या है, एक वर्ग बन रहा है, तो बाहर वाला जो स्क्वायर या वर्ग बन रहा है उसका जो एक साइड है यानी ए है, वो कितना हो जाएगा, 20 में इधर का 2 जोड़ दे और इधर का 2 जोड़ दे, ठीक है, तो 24 हो जाएगा, ठीक। तो बाहर वाला जो स्क्वायर है उसका एक साइड 24 है, तो बाहर वाले का जो एरिया है वो क्या हो जाएगा, 24 गुने 24। अब 24 का स्क्वायर जिसको याद है फटाक से निकालेगा, हमको याद नहीं है, ठीक है, तो कोई बात नहीं है, टाइम तो एग्जाम में आपको अच्छा खासा मिलेगा, कुछ भी ये सब याद उद नहीं भी रहेगा तो आप आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये 576 आ जाएगा, 576 आ गया, और अंदर वाला का एरिया कितना है, 400 दिया हुआ है, तो 576 में जब 400 आप माइनस करेंगे तो 176 आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। आराम से इसको सॉल्व कर लेना एग्जाम में, ड्राइंग वाइंग बना के कीजिएगा, रफ वर्क करने के लिए पूरा स्पेस मिलेगा, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है, पीछे पूरा जगह रहेगा, तो आराम से इसको रफ वर्क करके बनाइएगा, कुछ स्क्वायर वायर याद करने का जरूरत नहीं है, आराम से एग्जाम में आप जीरो से कैलकुलेट कर सकते हैं, याद कर लीजिएगा तो बढ़िया ही रहेगा। अब कर्व सरफेस एरिया, ठीक है, किसी बेलन या किसी सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया जो है वो कितना दिया हुआ है, 880। कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला सबसे पहले दिमाग में लाना है, टू पाई आर एच, ये किसके बराबर दे रखा है, 880 दे रखा है बाबू, ठीक। उसके बाद 616 क्या दिया हुआ है, बेस एरिया, यानी कि ये जो सिलेंडर होता है ना, ऐसे करके बेलन सिलेंडर, तो इसके नीचे में ही जो होता है क्या है, सर्कल है, ठीक है, गोला है, तो ये गोला का एरिया कितना दिया हुआ है, 616, यानी कि पाई आर स्क्वायर, इसका कितना दिया हुआ है, 616 दिया हुआ है, ठीक। अब आपसे पूछ क्या रहा है कि हाइट और रेडियस यानी एच और आर, इसका वैल्यू कितना होगा, एच डिवाइड बाय आर। तो इसमें क्या कीजिए, ये दोनों को पूरी पूरी डिवाइड कर दीजिए। जब ये दोनों को आप पूरे पूरे डिवाइड करेंगे ना, तो पाई से गया पाई, एगो आर से एगो आर चल गया, तो टू एच बाय आर ये कितना हो गया, आठ सौ अस्सी बाई छः सौ सोलह, ये दो से मार दीजिए, ये हो गया चार सौ चालीस। जैसे चौवालीस दिखा तो क्या लगा कि ग्यारह से कुछ खेल सकते हैं, तो ग्यारह से खेलिए, ग्यारह चौके और यहाँ जीरो, ग्यारह पच्चे और यहाँ छः, ठीक है। अब इसको किससे मार दिया जाए, तो इसको हम मार सकते हैं, चलिए पाँच से मारते हैं, तो इसको हम नहीं पाँच से नहीं मारते, इसको ना हम चार से मारते हैं, चलिए चार, चार एकम चार चौका और टू पाँच और सात, तो पाँच बटे सात ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। आराम से कैलकुलेट किए, कोई हड़बड़ा के नहीं लाया, आराम आराम से किए तो आंसर इसका निकल जाएगा। अड़तालीस नंबर क्या है, फॉर्मूला पे खेलेगा, ठीक है। Formula sec square theta minus one multiplied by cos square theta minus one, ठीक, ये दोनों को मल्टीप्लाई करना है। या तो वैल्यू पुटिंग से भी कर सकते हैं, लेकिन हम बेसिक बनाएंगे तो बेसिक में हम कुछ फॉर्मूला जानते हैं हम लोग, जैसे क्या जानते हैं कि one plus tan square theta जो है वो क्या होता है, सेक्स स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। तो अगर इसमें हम सेक्स स्क्वायर थीटा वन को उधर लेके चल गए तो sec square theta minus one का जो वैल्यू है वो किसके बराबर हो गया, टैन स्क्वायर थीटा के बराबर हो जाएगा। अब देखिए यही वाला चीज़ यहाँ पर है, तो ई जो है इसको हम इसके जगह पे क्या लिख सकते हैं, टैन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। उसी तरह से उसी तरह से वन प्लस कॉट स्क्वायर, ये सब स्टैंडर्ड फॉर्मूला है ट्रिग्नोमेट्री का, तो one plus cot square theta जो है वो कॉसेक स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। तो कॉसेक स्क्वायर थीटा वन को उधर ले गए तो क्या हो जाएगा, cosec square theta minus one कितना होगा, कॉट स्क्वायर थीटा के बराबर होगा। अब देखिए यही वाला चीज़ आपको यहाँ पे दिख रहा है, तो इसके जगह पे हम कॉट स्क्वायर थीटा को रिप्लेस कर सकते हैं, तो कॉट स्क्वायर थीटा आ गया, तो tan square theta into cot square theta, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, टैन थीटा गुणे कॉट थीटा, और इस पूरे का हम स्क्वायर लिख सकते हैं। अब टैन और कॉट को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, एक आता है, एक का स्क्वायर कीजिएगा तो भी एक ही आएगा, तो आंसर वन हो जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा सवाल है, इसको फॉर्मूला से लेकिन आपको याद रखना होगा, तो ये फॉर्मूला अगर आपको याद रहेगा तो एग्जाम में आपका काम निकल जाएगा। चलिए अब इस सवाल में आता है अगला सवाल, बहुत ही कॉमन सिंपल सा सवाल है, ठीक है। साइन साइन दिख रहा है और यहाँ पे कॉस कॉस दिख रहा है। जैसे साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर एक जगह पे दिखे तो दिमाग का घंटी बजना चाहिए कि sine square theta plus cos square theta is equal to one, ये वाला फॉर्मूला कैसे ना कैसे करके खेला में आने वाला है, ठीक है। अब यहाँ इसको कैसे इसके साथ खेला जाए, तो एक और चीज हम लोग जानते हैं क्या, कि साइन 90 डिग्री माइनस में थीटा अगर करेंगे तो ये कॉस थीटा के बराबर होता है। उसी तरह से कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा, एकदम ट्रिग्नोमेट्री का बेसिक है, ठीक है, एडवांस मैथ्स बोल के बेइज्जती मत कीजिएगा। तो ये हो गया साइन थीटा, ठीक है, ये चीज़ हमको पता है और ये चीज़ पता है। इसका इस्तेमाल जब करेंगे तो मान लीजिए थीटा बराबर 25 डिग्री, ठीक है, तो ये तो साइन स्क्वायर थीटा ही रहा। ये साइन स्क्वायर यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना, इसको जरा गौर से देखिए, ये पैंसठ को हम क्या लिख सकते हैं, पैंसठ को हम लिख सकते हैं 90 माइनस पच्चीस लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, 90 माइनस पच्चीस लिख सकते हैं। अब 90 माइनस थीटा जैसे ही दिखा तो ये क्या कॉस स्क्वायर थीटा आपको नजर आने लगा, यानी कि ये क्या हो गया sine square theta, sine square 25 degree, चलिए प्लस 90 माइनस पच्चीस क्या हो गया कॉस स्क्वायर 25 डिग्री हो गया। अब sine square theta plus cos square theta, ये दोनों मिला के क्या हो जाएगा वन हो जाएगा। तो ये वाला जो पूरा ब्रैकेट है, ये पूरा ब्रैकेट आपको क्या मिला वन मिल जाएगा, वन। उसी तरह से कॉस स्क्वायर 25 डिग्री और कॉस स्क्वायर पैंसठ, यहाँ 25 आपका थीटा है तो ये क्या हो गया कॉस स्क्वायर पैंसठ, इसके जगह पे हम इसको हटा के क्या लिख सकते हैं साइन स्क्वायर 25 डिग्री लिख सकते हैं। अब यहाँ पे भी क्या कॉस स्क्वायर 25 प्लस साइन स्क्वायर 25, ये भी आपका वन हो जाएगा। तो वन माइनस वन इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा, तो जीरो इसका आंसर है, ठीक है। फॉर्मूला थोड़ा सा आपको फॉर्मूला पे बस कमांड होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ये टफ टाइप का सवाल नहीं है, ठीक है। एसएससी रेलवे वाला जो लोग देख रहा होगा वो सब स्किप कर दिया होगा, अभी ये, ये वाला सेक्शन ही पूरा स्किप कर दिया होगा मैथ रीजनिंग वाला, उन लोग के लिए ये सब क्या है हलवा है। लेकिन चलिए हम एक एक आपको डिस्कस कर देते हैं, ठीक है। What is the side of a cube, ठीक है, किसी घन की भुजा क्या होगी यदि इसका पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल 324 वर्ग सेंटीमीटर है, ठीक है। लैटरल सरफेस एरिया पूछ रहा बाबू, टोटल नहीं। तो लैटरल सरफेस एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, फोर ए स्क्वायर होता है, ठीक है। इसका मान बराबर क्या दिया हुआ है 324, और इसका साइड यानी कि ए का वैल्यू पूछ रहा है, तो सबसे पहले चार से उड़ाएंगे तो चार आठ और एक इससे उड़ जाएगा, तो ए का वैल्यू यानी एक साइड का वैल्यू कितना हो जाएगा नौ सेंटीमीटर हो जाएगा, नौ सेंटीमीटर आपका आंसर है। चलिए इक्यावन में आते हैं। अगर वन है इस इक्वेशन का A x square plus A x plus सोलह का वन एक रूट है, ठीक है, यानी एक मूल वन है, यानी मूल वन या रूट वन होने का मतलब क्या होता है कि x बराबर यदि हम वन पुट कर देंगे ना इस इक्वेशन में तो सेटिस्फाई हो जाना चाहिए। तो x के जगह पे हम वन पुट करेंगे तो a इंटू वन का स्क्वायर ये a ही हो जाएगा, ठीक है, प्लस a इंटू वन ये भी a ही हो जाएगा, अब प्लस सोलह ये क्या है जीरो के बराबर है, यानी two a is equal to minus सोलह हम कह सकते हैं। इसको अगर हम आगे सॉल्व करें तो a का वैल्यू माइनस आठ हो जाता है। आराम से देख लो कितना आराम से सॉल्व होने वाला चीज़, बच्चा वाला सवाल दिया गया है, ठीक है। मैथ से डरना नहीं है, बहुत लोग मैथ से डर रहे हैं, इतना भी डरावना नहीं है मैथ्स, ठीक। अब देखो ए बी सी ट्राइंगल में ए बी सी ट्राइंगल है, इसमें ए डी जो है एक मीडियन दिया हुआ है, ठीक है, ए डी मीडियन है। तो पूछ रहा है, अच्छा A B square plus A C square पूछ रहा है, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, तो ये क्या है, ये डायरेक्ट आपका थ्योरम है, ठीक है, डायरेक्ट थ्योरम से सवाल है। अगर थ्योरम आपको याद होगा तो तुरंत बनेगा, नहीं तो डिराइव विराइव करने जाइएगा तो धराशायी हो जाइएगा एग्जाम में। तो A B square plus A C square क्या है, सीधा सीधी twice of A D square plus B D square के बराबर होता है, ये थ्योरम ही है आपका, तो ये आपको याद होना चाहिए, ठीक। आंसर आपका ए है, इसमें पढ़ाने लायक कुछ नहीं था, बताने लायक, ठीक। अच्छा ये भी क्या है, फिर से थ्योरम बोल लीजिए या प्रॉपर्टी बोल लीजिए, ठीक है, प्रॉपर्टी है ये वाला, इसका लक्षण है यही कि मिड पॉइंट ऑफ रोम्बस, ये जो रोम्बस है ना, इसके सारे मिड पॉइंट को अगर आप जोड़ देंगे तो कौन सा चीज बनेगा, तो रेक्टेंगल बनता है, ठीक है, आयत बनता है। तो ये भी प्रॉपर्टी है, याद होना चाहिए, नहीं याद होगा तो गड़बड़ा जाइएगा यहाँ पे। चौवन नंबर में आते हैं, देखिए कितना हलवा सवाल है, मतलब इससे हलवा सवाल हो सकता है कि नहीं हो सकता, बोलिए, हो सकता है। खैर इससे हलवा सवाल ये भी हो सकता है कि ये जो है इसमें कौन सा एक नंबर है जो आपको नहीं दिख रहा है, ऐसा भी कोई हलवा सवाल बना सकता है। पूछ क्या रहा है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, ठीक है, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, गुणांक या कोएफिशिएंट सिंपल आपको क्या है, जिससे एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई हो रहा है इसी क्वेश्चन में, तो छः से हो रहा है, इसके आगे छः है, इसका आंसर सीधा सीधी छः है। अब बताइए, ये सिंपल सा आपका चीज पूछ रहा है तो डरने वाला एकदम बात नहीं है, ठीक है, कैलकुलेशन इसमें कुछ नहीं हुआ मैथ्स के नाम पे भी, लेकिन यहाँ पे होगा। क्वेश्चन में क्या हुआ है, x plus one by two x का वैल्यू दो के बराबर दिया हुआ है, तो eight x cube plus one by x cube इसका वैल्यू आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेशन का खेला है, लेकिन उतना डरने का भी बात नहीं है। तो इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे क्यूब और क्यूब के साथ खेल रहा है। तो अगर हम एट एक्स को क्या लिख सकते हैं, पहले अगर हम इसको लिखना चाहें एट एक्स क्यूब को, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, टू एक्स का होल क्यूब लिख सकते हैं, यानी कैसे ना कैसे करके हमको इस साइड में टू एक्स ऊपर में चाहिए रहेगा। तो इसको हम देखिए ऐसे खेलेंगे कि x plus one by two x, इसका वैल्यू क्या है, दो के बराबर दिया हुआ है। अगर हम दोनों साइड गुना कर दें किससे, दो से, टू से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास क्या मिलेगा, two x plus one by x is equal to क्या मिलेगा, चार मिलेगा, ठीक है। अब देखिए थोड़ा थोड़ा इसके जैसा भी दिखने लगेगा अगर आप इसको भी ध्यान में देंगे। अब दोनों साइड कुछ नहीं करना, आपको क्यूब कर देना है, दोनों साइड क्यूब कर देना है। तो इसका भी होल क्यूब कर देंगे और इसका भी क्यूब कर देंगे, ठीक है। तो इसका अगर हम होल क्यूब करते तो मेरे पास ये क्या आएगा, एट एक्स का whole cube plus one by x cube. अब देखिए थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन जैसा दिखने लगेगा, ठीक है, प्लस थ्री ए बी, ठीक है, थ्री टू जब सिक्स, तो ये सिक्स और ए प्लस बी यानी टू एक्स प्लस Two x plus one by x, ठीक है। ये ए प्लस बी का होल क्यूब वाला फॉर्मूला पे हम इसको सीधा सीधा खोल दिया और ये क्या हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये तो हमको निकालना ही है, तो इसको हम अलग रख लेते हैं और two x plus one by x यहाँ से किसके बराबर आया था, चार के बराबर आया था, तो ये क्या हो जाएगा आपका eight x cube plus one by x cube plus six into four. तो छः चौके चौबीस, तो चौंसठ में से अगर हम चौबीस को माइनस कर लेते हैं तो मेरे पास सीधा सीधा चालीस आंसर आ जाएगा, ठीक है। ए प्लस बी का होल क्यूब वाला फॉर्मूला यहाँ पे यूज हो रहा है, वो फॉर्मूला दिमाग में रखिएगा, ठीक। तो सिंपल से फॉर्मूला यूज करके इसके आंसर तक पहुंचा गया। थोड़ा सा बस यहाँ पे एक दिमाग आपको लगाना था कि दो से मल्टीप्लाई वाला करने का खेल था, बाकी सिंपल क्यूबिंग वाला फॉर्मूला है, ठीक। यहाँ से देखिए शुरू होता है रीजनिंग का खेल, ठीक है। और ये ब्लड रिलेशन का पहला सवाल है, ठीक। विनोद जो है वो अर्चना की तरफ पॉइंट कर रहा है, यानी अर्चना नाम की एक लड़की है, तो यहाँ पे हम अर्चना का गोला बना लेते हैं। बोल क्या रहा है कि अर्चना के जो पिताजी हैं, तो यहाँ पिताजी का ये ऐसा बनेगा स्क्वायर, वो क्या है, मेरे माँ की बहन के पुत्र हैं, यानी कि इनकी जो माँ होगी ये, और यहाँ पे ये विनोद आ जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन को अच्छा से पढ़ेंगे तो आप यहाँ तक पहुंच सकते हैं। अब पूछ क्या रहा है कि अर्चना और विनोद इनके बीच में, अच्छा विनोद लिख रहा है, वही एक ही बात है, तो विनोद और अर्चना के बीच में क्या रिलेशन है, तो विनोद ये ये व्यक्ति जो होगा ये क्या होगा, विनोद का भाई हो गया एक तरह से, ठीक है। तो भाई की जो बेटी होती है वो किस, उसको क्या कहते हैं, नीस, यानी कि भांजी कहते हैं। तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा सवाल है, बस अच्छे से आपको इसको सॉल्व करना, और नहीं तो बहुत लोग क्या करेगा ना कि परिवार में इमेजिन कर लेगा, तो इमेजिन करके भी आप बना सकते हैं कि अपने परिवार में इमेजिन कर लीजिए कि उनसे वो बात कर रहे हैं और कैसे कैसे बताएंगे, तो उस तरह से भी आप पहुंच सकते हैं, ठीक। ये बहुत ही सिंपल सा सवाल है सीरीज का, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे ही नंबर देखें तो सीरीज का सिंपल सा होता है ना, खासकर जेएसएससी वाला में, कि आप सीधा सीधा माइनस करना शुरू कर दीजिए, कहीं ना कहीं तो पहुंच ही जाइएगा। तो ये दोनों के बीच में जब देखेंगे तो नब्बे और तिरासी में सात का गैप आपको दिख रहा है, फिर तिरासी और छिहत्तर में तो इसमें लगभग कितना का गैप दिख रहा है, तो उधर देखेंगे तीन और ये, तो इधर भी सात का गैप दिख रहा है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे भी सात का गैप दिख रहा है, तो इसमें से फिर से जब आप सात माइनस कर देंगे तो आप कहाँ तक पहुंचेंगे, आप बासठ तक पहुंच जाएंगे। तो सिंपल क्या है, सात सात माइनस हो रहा था। बहुत ही सिंपल ऑर्डिनरी सवाल है, ठीक है। रेलवे वाला लोग इसको सपना में सॉल्व करेगा, सपना में, लेकिन आप लोगों को भी करना है, ठीक है, हर कोई करके जाएगा। चलो यहाँ पे है सात चार तीन का मतलब है मैंगो आर गुड, ठीक। छः पाँच सात का मतलब है ईट गुड फूड, और नौ तीन चार का मतलब है मैंगोज आर टेस्टी. तो टेस्टी का कोड आपको निकालना है, टेस्टी। अब देखेंगे टेस्टी कहाँ पर है, तो टेस्टी देखिए यहाँ पर, यानी मैंगोज और आर किसी तरह से अगर मेरा कट गया ना तो टेस्टी का कोड हमको मिल जाएगा। अब एक और जगह देखिए कि मैंगोज आर एक साथ आपको यहाँ और यहाँ दो जगह पे मिल रहा है, तो इसमें और दो चीज कॉमन क्या है, सात चार तीन नौ तीन चार, तो चार और तीन, चार और तीन, इसको उड़ा दीजिए, नौ जो है वो आपका कोड हो जाएगा, तो इसका आंसर डी नाइन हो जाएगा। ठीक, सिंपल सा सवाल है। और फिर से याद दिला दें आपको, टेस्ट सीरीज लेना है तो ले सकते हैं 149 में पेपर थ्री का टोटल 10 टेस्ट है, सारा का सारा टेस्ट अभी अपलोडेड है, सॉल्यूशन वगैरह हर चीज़ अवेलेबल है। ठीक है, लेटेस्ट जो एग्जाम पैटर्न है उस पर सॉल्यूशन वगैरह हर चीज़ आपको मिलेगा। ठीक है, प्रैक्टिस बहुत अच्छा है और टेस्ट वन जो है वो फ्री है। और हाँ, एक चीज़ और, ये जो लेक्चर है, लेक्चर का पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, तो लेक्चर का पीडीएफ जो है वो Exam Cluster मोबाइल ऐप में मिलेगा। ठीक है, Exam Cluster ऐप में ई बुक सेक्शन में जब आप जाएंगे ना, ई बुक सेक्शन में, तो वहाँ पे आपको ये पीडीएफ अपलोडेड मिलेगा फ्री में। ठीक है, Exam Cluster ऐप का लोगो ये रहा, ये प्ले स्टोर में आप खोज सकते हैं और नहीं तो पिन कमेंट में आपको लिंक में भी मिल रहा होगा, वो लिंक से जाके Exam Cluster ऐप डाउनलोड कीजिए, ई बुक सेक्शन में फ्री में आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा ये लेक्चर का। चलिए नेक्स्ट आते हैं, रिलेशनशिप जो पूछ रहा है कि अड़तीस दो मिला के ये जो बन रहा है, बाईस चार मिला के ये बीच वाला जो नंबर बन रहा है, तो ग्यारह और सात मिला के क्या बनेगा। ठीक, अड़तीस और दो, आठ दूनी सोलह, तीन दूनी छः और सात छिहत्तर, तो अड़तीस और दो को गुना किए तो कितना आ गया, छिहत्तर आ गया। उसी तरह बाईस और चार को गुना कर रहे हैं तो कितना आ रहा है, अट्ठासी आ रहा है। तो उसी तरह यहाँ पे क्या करेंगे, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतहत्तर आपको सिर्फ और सिर्फ इसी ऑप्शन में दिखेगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक, साठ नंबर में आते हैं। यहाँ पे क्या है, वेन डायग्राम बनाने का है। इसमें बोल क्या रहा है, सम बकेट आर वाटर, कुछ बकेट जो है वो वाटर है, तो एक गोला बनाएंगे बकेट का, एक गोला इससे इंटरसेक्ट करेगा थोड़ा सा वाटर वाले गोला से। ठीक है, ऑल वाटर और पेपर, जितना भी पानी है वो पेपर है, तो ये गोला इसके अंदर बनेगा पेपर वाले के। और सम पेपर आर वुड, यानी कुछ पेपर जो है वो वुड यानी लकड़ी है। ठीक, अब देखिए कंक्लूजन क्या है, some wood are water, some, अच्छा ये लास्ट वाला जो वुड का था, डब्ल्यू डब्ल्यू एक साथ ना हो जाए। सम वुड आर वाटर, कुछ वुड वाटर है, इस दोनों के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं मिला तो इसको हम काट देंगे। ऑल बकेट्स आर वुड, सारा बकेट वुड है ना, कोई रिलेशन नहीं। Some paper are bucket, some paper are bucket, तो कुछ पेपर बकेट है, हाँ देख के तो लग रहा है बिल्कुल ये सही है। सम वुड्स आर बकेट, कुछ वुड जो है वो बकेट है, इस दोनों के बीच में कोई रिलेशन हमको नहीं पता, तो सिर्फ कंक्लूजन थ्री होगा, तो बी हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, देख लेते हैं बी है ना, हाँ आंसर बी है। चलिए इकसठ नंबर में आते हैं। इसमें क्या बोल रहा है कि मोहन जो है वो लेफ्ट से छठा है, यानी मोहन जो है वो छठा कहाँ से आता है, लेफ्ट से, ये हम ऊपर में लिख देते हैं। अच्छा लंबा जाएगा तो यहाँ बनाते हैं। चलिए मोहन जो है वो लेफ्ट से छठवां पोजीशन पे है। ठीक है, ठीक है। और प्रवीण नाम का एक बालक है जो राइट साइड से दसवां है, यानी कि यहाँ पे कहीं प्रवीण होगा और वो दसवां आता है इधर से। ठीक है, If there are आठ बॉयज, इन दोनों के बीच में टोटल कितना व्यक्ति है, आठ व्यक्ति है मोहन और प्रवीण के बीच में। तो कुल मिला के टोटल कितना लोग खड़ा है इस लाइन में। तो अब देखो इसको सिंपल सॉल्व करना है। इधर से अगर गिनते हुए हम आएंगे तो दस व्यक्ति यहाँ तक गिनाया, दस के आगे आठ व्यक्ति और इधर तक गिनाएगा, तो दस में कितना जोड़े हम, आठ जोड़ दें। और यहाँ इसके ऊपर छह आदमी इधर से खड़ा था तो इसमें छह भी जोड़ देंगे। जब पूरा जोड़िएगा तो आठ छः चौदह और एक एक दो, चौबीस इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, सिंपल सा सवाल था, बस डायग्राम बना के अच्छे से इमेजिन करना है। ठीक है, दिए गए विकल्पों में से असंगत को चुनिए, दही, तेल, मक्खन या चीज़। तो मक्खन, चीज़ और दही तीनों किससे बनता है, दूध से बनता है, ठीक है, मिल्क से बनता है। और ऑयल जो है वो मिल्क से नहीं बनता, तो ऑयल इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, अब पूछ रहा है कि इन दोनों में जो रिलेशन है उसी तरह का रिलेशन यहाँ किसी दो नंबर के बीच में होगा, वो खोजना है। चार सौ इकतालीस देखते हैं आपके दिमाग में क्या घंटी बजेगा कि ये इक्कीस का स्क्वायर होता है, इक्कीस का स्क्वायर क्या होता है, चार सौ इकतालीस होता है। और चार सौ बासठ देखते ही आपके दिमाग में क्या घंटी बजेगा कि चलो चार सौ बासठ, इक्कीस से इसका कोई रिलेशन निकालें तो इक्कीस और बाईस को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे ना तो आपका आंसर आएगा चार सौ बासठ। यानी हो क्या रहा है कि यहाँ जिस नंबर का स्क्वायर है उसको एक बढ़ा के उसी से मल्टीप्लाई कर दे रहा है। तो सात सौ जो चौरासी है ना, सात सौ चौरासी वो किसका हो जाएगा, अट्ठाईस का स्क्वायर होता है। ठीक है, तो अट्ठाईस गुणे उनतीस करना है, एट नाइन जा सेवेंटी टू, टू लास्ट में किसका है, इसका है। ठीक है, पूरा निकालने का कोई जरूरत नहीं है, लास्ट में दो दिखे इसको मारे और सीधा सीधी आगे बढ़ जाइए। चलिए चौंसठ में आते हैं। चौंसठ में क्या होता है, डायरेक्शन का सवाल है। डायरेक्शन का सवाल देखते ही कुछ मत पढ़िए, सबसे पहले एगो ई वाला बना लीजिए, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। ठीक है, ये बना लिए। अब पढ़िए क्वेश्चन, पूछ क्या रहा है कि यदि दक्षिण पूर्व पूर्व हो जाता है, यानी दक्षिण पूर्व जो है, जो ई वाला डायरेक्शन है, इसको बना दे रहा है पूर्व, यानी इसको ऐसे ठेल रहा है एंटी क्लॉक की तरफ पैंतालीस डिग्री, और उत्तर पूर्व जो है वो उत्तर हो जाता है, यानी उत्तर पूर्व जो है ये वाला जो है ये उत्तर हो जाता है, यानी इसको भी पैंतालीस डिग्री उधर ठेल दिया, यानी सबको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लेफ्ट साइड में यानी कि पैंतालीस डिग्री घुमा रहा है। ठीक है, तो इसी प्रकार रहता है। तो दक्षिण क्या बनेगा, यानी जो ये जो साउथ है दक्षिण, ये क्या बनेगा, तो इसको भी ऐसे घुमाइए पैंतालीस डिग्री की तरफ, तो ये क्या है साउथ ईस्ट, तो साउथ ईस्ट इसका आंसर हो जाएगा, यानी दक्षिण पूर्व इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, कुछ नहीं किया था, ये जो है ना इसको देखिए, ये जो है आपका कहाँ गया जी, ऐसे ऐसे जो था ना, इसी को पूरे को इधर की तरफ पैंतालीस डिग्री घुमा दिया पूरे को। तो पूरे को जब घुमाया तो ये जो दक्षिण वाला था ये भी पैंतालीस डिग्री घूम के इधर आ गया दक्षिण। ठीक, पैंसठ में आते सीरीज कंप्लीट कर रहा है, जे आया शुरू में, फिर के आया, फिर एल आया, फिर एम आया, तो अब क्या आएगा, एन आएगा। एन देखिए कहाँ कहाँ है, यहाँ नहीं है इसको हटाइए, यहाँ नहीं इसको हटाइए, दो गो में एन एन आ रहा है। ठीक, अब देखिए के है सेकंड में, फिर एल है, फिर एम है, फिर एन है, तो ओ आएगा, तो एन ओ, यहाँ आया खत्म, तीसरा वाला देखने का जरूरत नहीं है, ठीक। छियालीस में आते हैं, सॉरी छियासठ में आते हैं, छियासठ में तो छियासठ में आते हैं सिक्सटी सिक्स नंबर में। इसमें क्या है, साइंस का सवाल यहाँ से शुरू हो रहा है। इंसुलिन जो है वो किसको नियमित करता है, तो इंसुलिन जो है वो किसको नियमित करेगा, ब्लड ग्लूकोज लेवल पे, ठीक है। ब्लड शुगर जिसका प्रॉब्लम होता है उसको इंसुलिन वगैरह का इंजेक्शन दिया जाता है, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। लेकिन इसके साथ साथ जो रिप्रोडक्शन प्रजनन है उसमें क्या क्या रेगुलेट करता है, कौन सा हार्मोन, तो एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन और प्रोजेस्टेरोन, जिसमें टेस्टोस्टेरोन जो है वो मेल यानी पुरुषों में होता है, ठीक है। हार्ट बीट जो है वो एड्रेनालिन जो है वो रेगुलेट करता है। फिजिकल ग्रोथ जो है यानी शारीरिक वृद्धि जो है वो ग्रोथ हार्मोन यानी ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन HGH, ये सब लिख जाइए, ठीक है। ये फिजिकल ग्रोथ को यानी आपका ग्रोथ अगर ज़्यादा अच्छा नहीं हो रहा है तो HGH का प्रॉब्लम चल रहा है, या बहुत ज़्यादा भी हो गया तब भी HGH का प्रॉब्लम है, ठीक है। ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन जिसको कि क्या निकालता है, पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक। चलिए, हाँ अच्छा, ग्लैंड ही का बात हो ही गया, तो एड्रेनलिन आपका कहाँ से निकलेगा, तो ये भूल गए हम, लग रहा है किडनी के आसपास से निकलता है। चलिए ये हमको याद नहीं रह रहा है, लेकिन हाँ एस्ट्रोजन, टेस्टोस्टेरोन ये सब क्या है, टेस्टोस्टेरोन कहाँ से निकलेगा, टेस्टिस से, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन में आते हैं, मॉडर्न मैन का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, होमोसेपियन हो जाएगा इसका आंसर, ठीक। बहुत ही सिंपल सा सवाल है। देखिए यूनिट के ऊपर हम आपको जब इंपॉर्टेंट टॉपिक बता रहे थे तो यूनिट आपको पढ़ने बोले थे। यूनिट में देखिए रेजिस्टिविटी के बारे में पूछ रहा है कि रेजिस्टिविटी का यूनिट क्या होगा, तो ओम मीटर हो जाएगा, ठीक है, ओम मीटर हो जाएगा। उसके साथ साथ में आपको और क्या देखना है, तो ओम जो है वो किसका है, रेजिस्टेंस का, रेजिस्टेंस का यूनिट ओम होता है, ठीक है। कूलम्ब जो होता है वो चार्ज का, इलेक्ट्रिक चार्ज का कूलम्ब होता है। और जूल जो होता है वो वर्क बोल लीजिए या एनर्जी बोल लीजिए, दोनों का जो यूनिट होगा वो जूल होगा। तो ये आपको पता रहना चाहिए। बहुत ही ये सिंपल सवाल था, जनरली रटने वाला होता है, लोग याद रखता है, नहीं याद था तो देख लीजिए, ठीक है। निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया में दो अलग अलग परमाणुओं या परमाणुओं के समूह आयनों का विनिमय होता है, ठीक है। दो अलग अलग जैसे ही आप देखें तो दिमाग में क्या घंटी बजेगा, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। सत्तर में आते हैं, आयोनिक कंपाउंड को और क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड भी बोला जाता है, ठीक। जैसे कि NaCl, ये क्या है, आयोनिक कंपाउंड है, इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड है। इकहत्तर में आते हैं, एंडोथर्मिक प्रोसेस। एंडोथर्मिक प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस होता है कि जिस प्रोसेस को होने के लिए ज़्यादा ऊर्जा आपको देनी पड़ती है। यानी मान लीजिए ए प्लस बी इसको मिला के सी बन रहा है, तो सी के साथ जो एनर्जी निकलेगा, मान लीजिए यहाँ से कुछ एनर्जी आपको मिला और ये ए और बी को मिलाने के लिए भी कुछ एनर्जी आपको देना पड़ा, ठीक है, डेल्टा वन और यहाँ डेल्टा टू निकला, तो डेल्टा वन जो है वो हमेशा ग्रेटर होगा डेल्टा टू से, यानी जो एनर्जी आपको देना पड़ा ज़्यादा होगा, यानी कि ये जो रिएक्शन होता है वो क्या है, एनर्जी खींचता है, एनर्जी सोखता है, एनर्जी यानी कि हीट भी सोखता है, ठीक है। तो सल्फ्यूरिक एसिड जब भी आप इसको डाइल्यूट कीजिएगा ना, यानी इसमें पानी मिलाइएगा, घुमाइएगा किसी भी एसिड में, तो हीट निकलता है ना कि छोड़ता है, तो ये एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, ये आपका आंसर नहीं होगा। सब्लिमेशन ऑफ ड्राई आइस, ठीक है, तो शुष्क बर्फ का अध, बाप रे का इतना बड़ा हिंदी नहीं पढ़ पाएंगे हम, तो सब्लिमेशन ही जानते हैं बाबू। तो ड्राई आइस का जो सब्लिमेशन है उसमें भी क्या है, एनर्जी जो है वो आपको देना पड़ता है, ठीक है, एंडोथर्मिक है, एनर्जी लगता है, ठीक, वो एनर्जी को सोख लेता है ड्राई आइस का जब सब्लिमेशन होगा। उसी तरह पानी जब इवेपोरेट करता है ना तो अपने साथ एनर्जी सोख लेता है। जैसे आपके शरीर में जब पसीना होता है, पसीना जब उड़ता है ना तो आपके शरीर का जो गर्मी है वो सोख के उड़ जाता है, इसीलिए थोड़ा आपको ठंडक का एहसास होता है। तो ये भी क्या एंडोथर्मिक है, तो बी और सी दोनों, तो इसका आंसर हो जाएगा बोथ, ठीक। बहत्तर में आ जाते हैं, कौन सा परमानेंट टिश्यू है जो कि प्लांट को हार्ड या स्टिफ बनाता है, ठीक है, जो सख्त बनाता है, दृढ़ और सख्त बनाने का काम जो है वो किस टिश्यू का होता है, तो इसका जो आंसर है वो बी हो जाएगा, ठीक है, स्क्लेरेनकाइमा, इसका आंसर स्क्लेरेनकाइमा हो जाएगा। उसके साथ में आप जान लीजिए पैरेनकाइमा का क्या इस्तेमाल होता है, वो फोटोसिंथेसिस में, यानी कि जो फोटोसिंथेसिस प्लांट लोग जिससे खाना बनाता है उसके काम में होता है। पानी और सॉल्यूट का स्टोरेज में भी इसका इस्तेमाल होता है। कॉलेनकाइमा जो है वो प्लांट को मैकेनिकल इंजरी यानी इंजरी से, यानी जब आपको प्लांट को जाके मारते हैं ना मुक्का उक्का लात उत, या फिर उसको काटने की कोशिश करते हैं, तो उसको कौन बचाएगा, कॉलेनकाइमा टिश्यू जो होता है वो बचाता है। और एरेनकाइमा जो है वो गैसेस का एक्सचेंज होने में मदद करता है, सूट सिस्टम और रूट सिस्टम, यानी ये नीचे जो जड़ है और ऊपर में जो पेड़ है, तो ये दोनों के बीच में जो गैस का एक्सचेंज हो रहा है ना, ये कौन करता है, आरएनकाइमा टिश्यू करता है, ठीक है। थोड़ा सा अच्छा वाला सवाल हो गया, सब जनरली नीट उट वाला बचवा लोग ये सब पढ़ता है, लेकिन अब दे रहा है तो दे रहा है, क्या कीजिएगा। कुछ कुछ क्वेश्चन थोड़ा सा टेंथ के ऊपर जा रहा है, मतलब हमको तो नहीं याद है कि टेंथ में हम लोग ऐसा पढ़े थे, हालांकि मेरा बायो थोड़ा कमज़ोर भी रहा है तो नहीं कह सकते, लेकिन मेरे को याद नहीं आ रहा है ऐसा कि हम लोग अपने एनसीईआरटी की किताब में ये सब पढ़े थे टेंथ तक। चलिए तिहत्तर में आते हैं। अब ये भी देखिए बड़ा अजीब गरीब टाइप का सवाल है, मतलब हमको तो ये लग रहा है कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाला क्लास में ऐसा कुछ याद था, लेकिन चलिए देखते हैं। जो यूजफुल लोड होता है मूव बाय मशीन, यानी कि रेशियो जो होगा ना, कि मान लीजिए एक मशीन है, मान लीजिए एक तो जेसीबी है, ठीक है, तो जेसीबी मान लेते हैं कि अगर 100 किलो का वजन उठा पाता है और उसको उठाने के लिए अगर आपको 10 केजी का फोर्स लगाना पड़ता है, तो 10 केजी का फोर्स और यहाँ पे 100, यानी 100 बाय 10, इस रेशियो को क्या कहते हैं, तो इस रेशियो को कहते हैं मैकेनिकल एडवांटेज, ठीक है। ये भी शायद हम लोग इलेवेंथ ट्वेल्थ का चीज़ है, ठीक है, ये टेंथ तक तो इतना नहीं डीप में पढ़ा था, तो ये भी थोड़ा सा मतलब ऊपर लेवल का चला गया, ठीक। लेकिन अब क्या करेंगे, इसको मेमोराइज करेंगे, याद करेंगे, उपाय है कोई दूसरा नहीं है, तो याद तो कर ही लेना है, ठीक है। अब ये भी देखिए बड़ा बढ़िया वाला सवाल है, रिजल्टेंट वेक्टर वाला क्वेश्चन है, ठीक। वेक्टर उतना डीप में हम लोग को पढ़ाया नहीं जाता है नौवां और दसवां क्लास तक, ठीक है। ये भी इलेवंथ क्लास में हम लोग पढ़े थे, हम तो इलेवंथ में ही अच्छा से पढ़े थे भाई, नाइन टेंथ में ये सब नहीं याद है। तो इसमें बेसिकली क्या पूछ रहा है ना कि एक तो मोटर बोट है जो उत्तर की तरफ, नॉर्थ की तरफ जा रहा है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से, ठीक है, और पानी का जो करंट है वो पाँच किलोमीटर पर प्रति घंटा है, सिक्सटी डिग्री ईस्ट ऑफ साउथ, यानी ये हो गया आपका साउथ इसके ईस्ट में 60 डिग्री का एंगल बनाते हुए पानी बह रहा है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार में, ठीक है। तो रिजल्टेंट वेलोसिटी क्या होगा बोट का, यानी रिजल्टेंट का फॉर्मूला। तो रिजल्टेंट अगर मान लीजिए रिजल्टेंट का जो फॉर्मूला है ना वो क्या होता है, R square is equal to A square plus B square plus two A B cos theta होता है, ठीक है। कॉस फाई हम लोग लिखते हैं, तो चलिए two A B cos phi होता है। तो यहाँ पे फाई यानी कि क्या है, ए और बी के बीच में बनने वाला एंगल। तो बकलोलवा लोग क्या बोलेगा कि देखिए साठ डिग्री बन रहा है, साठ डिग्री नहीं बन रहा बाबू, पंद्रह और पाँच इसके बीच का एंगल निकालना है। तो ये क्या होगा, ये हो जाएगा आपका एक सौ बीस डिग्री हो रहा है यहाँ पे। तो जब इस फॉर्मूला में पूरा पुट कीजिएगा ना तो क्या आएगा, इसको इसको जो रिजल्टेंट है वो ऐसे करके अंडर रूट में चला जाएगा। ए स्क्वायर यानी क्या, पंद्रह का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर कहाँ हो गया, पाँच का स्क्वायर हो गया, प्लस दो इंटू पंद्रह इंटू पाँच इंटू कॉस एक सौ बीस डिग्री का अगर वैल्यू आप निकालिएगा ना तो माइनस वन बाई टू होगा। जब इसको पूरा सॉल्व वुल्व कर लीजिएगा तो ये आंसर आएगा तेरह पॉइंट टू, ठीक है। अब देख लीजिए ये जो है काफ़ी बढ़िया वाला सवाल हो गया, मतलब रिजल्टेंट का जो फॉर्मूला है यहाँ पे किसको एज मिलेगा, इंजीनियर लोग को, मेरे जैसे इंजीनियर लोग को अगर पेपर देने गए तो मेरे जैसे इंजीनियर लोग को इसमें एज मिल जाएगा। उसके बाद जो लोग इलेवन ट्वेल्थ में अच्छा से पढ़ा, जो लोग फिजिक्स ऑनर्स वाला होगा उसके लिए तो खैर ये हलवा है फिजिक्स ऑनर्स के लिए। अगर जो लोग नहीं भी अच्छा से पढ़ा होगा लेकिन फिजिक्स ऑनर्स किया रहेगा उन लोग के लिए बहुत ही ईजी सवाल है ये। लेकिन ये नॉर्मल बंदा जो मतलब आर्ट्स वगैरह लिया है उसके लिए टफ क्वेश्चन है। तो एग्जाम में आप चाहें तो इसको छोड़ सकते हैं, लेकिन एक सिंपल फॉर्मूला है वेक्टर का, तो वेक्टर अगर आपको पता था तो बना सकते हैं, ठीक है। पचहत्तर नंबर में नॉर्मल बायोलॉजी का क्वेश्चन है कि मानवीय आंख जो है वो किस वस्तु वस्तु का जो प्रतिबिंब है वो कहाँ पे बनाती है। तो इसका आंसर क्या है, रेटिना है इसका आंसर, ठीक है। ये भी रटने वाला सवाल था, आता था तो वेरी गुड, नहीं आता तो कॉपी में नोट कर लीजिए। ओवरऑल देखेंगे तो पूरा जो पेपर था वेल बैलेंस्ड पेपर था, ठीक है, बहुत ज़्यादा इसमें अनबैलेंस नहीं था। हाँ, दो तीन क्वेश्चन था जो थोड़ा सा आउट ऑफ सिलेबस या बोल सकते हैं कि थोड़ा सा लेवल उसका ऊपर था, टेंथ लेवल तक का वो नहीं था, जबकि कायदे से क्या है साइंस और मैथ्स ये सब टेंथ लेवल का देना चाहिए, लेकिन अगर नहीं भी दे रहा है तो उस तरह से थोड़ा बहुत आप प्रिपेयर कर सकते हैं। दो तीन क्वेश्चन उतना फर्क नहीं पड़ेगा। मेन जो होता है मेजोरिटी क्वेश्चन अगर आपका बैलेंस आ रहा है, अपने लेवल पे आ रहा है तो बहुत अच्छा खेल सकते हैं। एलिमिनेशन का ठीक ठाक स्कोप था, इंटेलिजेंट एलिमिनेशन और गेसिंग का भी स्कोप था। बहुत ज़्यादा इसमें रटने का जरूरत नहीं था, कहीं कहीं पे रटने का जरूरत था, लेकिन और करंट अफेयर्स भी बहुत ही प्यारा आया, बहुत ज़्यादा थेथर टाइप का जो करंट अफेयर्स हम लोग बोलते हैं वैसा थेथर टाइप का करंट अफेयर्स नहीं आया, ठीक है। झारखंड जीके वगैरह भी ठीक ठाक था, बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, नॉर्मल जो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन था वो सब था, ठीक है। तो इससे हम लोग ये सीख लिए अपना JSSC CGL के लिए, ठीक है। अब इसका जितना भी ऑप्शंस वगैरह है उसको देख देख के आप अपना बनाइएगा अगला एग्जाम का रणनीति कि ऑप्शंस रिपीट मारेगा या हो सकता है क्वेश्चन हूबहू भी रिपीट मारे, या क्वेश्चन में कुछ जो डेटा था वो अगले एग्जाम में पूछ दिया जाएगा। तो आप अच्छे से इसको अध्ययन करके जाएंगे, पीडीएफ एक दो बार देख लीजिए, और आई होप आप सबने नोट्स बनाया होगा। छिहत्तर से जो है वो आपका हिंदी शुरू होता है, ठीक है। तो इसको आप नॉर्मल देख सकते हैं, इसका हम यहाँ डिस्कशन वीडियो में नहीं करवाएंगे। पीडीएफ जो है Exam Cluster मोबाइल ऐप में अवेलेबल है, ठीक है, वहाँ से पीडीएफ आपको देख लेना है ई बुक सेक्शन में। पीडीएफ से आप हिंदी वगैरह का क्वेश्चंस भी देख सकते हैं, ठीक है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा, कोई अच्छा कमेंट छोड़ जाइएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों को शेयर कीजिएगा, हमारे बारे में बताइएगा जरूर। मेरा नाम है ऋषिकेश, जय हिंद।